दोस्तो नमस्कार करनल अजयस यो अजयस्ट्रमनी गुरू फर्स्ट ग्लोबल अश्ट्रोफनेंस डीचल चैनल से आपसे मुखातिब होता हूँ आज है 6 मई सन 2024 दोस्तो अजयस्ट्रमनी गुरू देश का पहला चैनल है जो अग्रो कमोंडिटीज मैटल फेरस नॉन फेरस मै कोल स्टील इन सभी पर आपको अपडेट और विस्टेशन देने का प्रयास करता है मसालों के अंदर लगबग सभी मसाले अनाज ओल सीड्स पल्सेज कॉटन इन सभी पर आपको अपडेट देता है आज की इस एपिसोड में हम सुपारी की बात करेंगे नट की दोस्तों पानी की कमी से लाल वे सफेज सुपारी की शौटेज होने की संभावना बन गई है जानिए पूरी रिपोर्ट विस्तार से इससे पहले हम आके चले आपसे एक विनम रनरोद यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं और अभी तक सस्क्राइब नहीं किया है तो इसको सस्क्राइ प्रतिशो से सुपारी के बढ़ते आयाद से करनाटक के किसानों ने इस पर तत्काल प्रतिबंद लगाने की मांग कर दी हैं दूसरी और किन सरकार के अयाद को नियंतरित करने के लिए कई महतपून कदम उठाए हैं उसमें से सुपारी के आयाद पर ड्यूटी शामिल है जिन सरकार ने सुपारी के आयात को नियंतरित करने के लिए कई महतवपून कदम है जिसमें सुपारी के आयात पर 110 प्रतिशत का आयात शुल के शामिल है लेकिन इसके बावजूद भी कुछ अनादिक तर्टरीके से सुपारी का आयात अक्सर होता देखा गया है करनाटक में सुपारी का प्रयापत और उत्पादन होता है और किसानों का कहना है करनाटक की आयात की आवशक्ता नहीं है करनाटक और केरल से देश के बिविन भागों में सुपारी की सप्लाई होती है करनाटक केरल और असाम ये तीन राज एक सुपारी के लिए प्रमोकुतपादक रोश माने जाते हैं इस बार समाचार ये मिल रहे हैं कि दक्षिन बारत के प्रमोकुतपादक छेत्रों में लंबे समय तक अच्छी बारिश नहीं होने और मौसम के गर्म और शुक्स रहने से सुपारी का प्रडेक्शन इंपक्ट हो सकता है स्टॉक की कमी और ची मांग के कारण सुपारी के अंदर तेजी का माहूल बन सकता है ऐसी संभावना है दूसरी और जलवायू परिवर्तम एवं प्रतीकूल मौसम का सीधा असर सुपारी के उत्पादन पर देखा जा रहा है लाल किसम की सुपारी के दाम पिछले कुछ 30-40 जिनों में ही एक जबरदस्ते जी देखी जा चुकी है चन्नागिरी और शिमोगा जैसे प्रमुक थोकमंडी में लाल सुपारी की वराइटी का भाव 448 उप्रतीकिलो के उच्चतव मिस्थर पे था जो 29 अपरेल दोजा चोईस को उचल कर 536 उप्रतीकिलो तक पहुँचने के भी समाचार मिले है गौरतलबै की लाल सुपारी का की शौटेज बताई जा रही है क्योंकि अनेक उत्पादक पहले ही अधिकान स्टॉक की विक्री कर सुके है इसके लावा अगामी समय में इसका उत्पादन प्रभावित होने की प्रवल संभावना बन गई है और कुछ इलाकों में तो बिल्कुल सूखे की स्थिती बताई जा रही है दावन गिरेज लेके चन्नागिरी तालुका को में लाल सुपारी का प्रमखुत पादक शेतर माना जाता है वहां की जील के पानी उपरी बगानों से उपरी बगानों में सिचाई होती है लेकिन इस बार जील सूखी गई है और वहां तक सफे सुपारी की हम बात करें तो उसके भाव इसतर बताय जा रही है और लेकिन पिछले लगबग त 30-40 दिनों में उसके भाव में भी सुपे सुपारी के भाव में भी कुछ सुधार देखा गया है गौर्टराब है कि सफेज सुपारी के नए माल का दाम 360 रुपए और पुराने दाल सुपारी के बाव 440 रुपए पती किलो बताये जा रहा है जो मार्च में 345 रुपए और 415 रुपए था यानि उसके अंदर भी शांदार तेजी दर्ज हुई है गौर्टरा की आने वाले समय के अंदर यही इस्थिती रही तो सुपारी के दामों में मजबूती की संभाव ना बन सकती है दोस्तो तेजी आने से पहले तेजी और मंदी आने से पहले यदि आपको मंदी का जानकारी मिले तो आपका व्यपार सुगम हो सकता है दोस्तो सुपारी, इलाइची, बडी इलाइची, छोटी इलाइची, सौफ, अजवाइन, मेथी, जीरा, धनिया, लाल मिर्च, काली मिर्च और हल्डी जैसे सभी मसालों के विशेश रिसर्च के लिए उपलब्द हो सकती है मामूली सयोग राशी अदा करने पर दोस्तो आपका सयोग हमारे लिए बहुत महतवपुन है आपके लाके में सौपारी के क्या भाव हैं वो अवर्श लिखके भेजें आपको याद होगा लगवख हमने 10 से 15 दिन पहले भी आपको सौपारी का अपडेट दिया था और उसके बाद सौपारी के दामों में अंतर द ठीकी गई है साथ-साथ अनुसंदान और स्रिक्षन के उद्देशे से दी जा रही है कोई भी व्यापारी के लेने लेने से पहले आप आकडों को सौप जाचें परकें साथ-साथ अपना विविक का इस्तमाल करें और अपने वित्ते सलाकार से भी जानकारी लें किसी भी प अच्छ गुद लुक एपी टेडिंग